एवरीवन, मैं हूं advocaterahulmishra और आज के वीडियो में हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि अगर कोई 376 के एफआईआर आपके विरुद्ध कराई गई है तो वो एफआईआर फॉल्स है, ये आप साबित कैसे करोगे? वो एफआईआर झूठी है ये साबित कैसे करोगे? कौन-कौन से ग्राउंड है जिनके आधार पर आप साबित कर सकते हो कि वो एफआईआर झूठी है? और अगर झूठी एफआईआर है तो उसको ख़त्म कराने का तरीका क्या है, उसमें जमानत कैसे होगी, उसकी क्वेश्चनिंग कैसे होगी, क्या-क्या फैक्ट और सर्कमस्टांसेस, क्या सबूत आपको लगाने होंगे जिसके आधार पर आप साबित कर सको कि वो एफआईआर झूठी और उसको चलाया नहीं जा सकता, केस आपका ख़त्म किया जाना आवश्यक है। वीडियो स्टार्ट करूं पूरा उससे पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं या पहली बार आ रहे हैं, अभी तक आप लोगों ने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। साथ ही साथ एक हम्बल रिक्वेस्ट और है, अगर आप मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हो लखनऊ, दिल्ली, इलाहाबाद में, तो आप अपनी अपॉइंटमेंट शेड्यूल कराकर मुझसे डायरेक्ट टेलीफोनिक कन्वर्सेशन कर सकते हो और पर्सनली चैम्बर में भी मुलाकात कर सकते हो। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेकिन एक रिक्वेस्ट है, बिना अपॉइंटमेंट डायरेक्ट कॉल ना करिएगा बिल्कुल भी, क्योंकि डायरेक्ट कॉल आंसरेबल नहीं होगी। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, जैसे ही 376 की एफआईआर होती है, लड़की ने अगर फॉल्स एफआईआर लिखाई है तो उसमें मेडिकल नहीं होगा। मैं बार-बार अपने वीडियो से बता चुका हूँ, एफआईआर डिले से होगी, मेडिकल नहीं होगा, एफआईआर डिले से होगी, तो कैसे आप कह दोगे कि वो असली एफआईआर है या फिर उसको जो है प्रताड़ित किया गया है या सेक्सुअल ऑफेंस उसके साथ कारित किया गया है। और दाल में तड़का डालने के लिए लोग उसमें पॉस्को एड ऑन करा देते हैं। जैसे लड़की की उम्र अभी 19 साल है या 15 साल है, तो अगर 15 साल है तो, तो चलो पॉस्को बनता है अगर कुछ ऐसे ऑफेंस हो रहे हैं, लेकिन अगर 19 साल है और 5 साल पुराना इंसिडेंट जानबूझ के दिखा दें कि 5 साल से करते चले आ रहे हैं, सिर्फ उसको पॉस्को का कलर देने के लिए, जहाँ पर ऐसी कंडीशंस हो रही वहाँ पर फॉल्स होता है। चलिए देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट है कि देखिए रेप जो होता है हमेशा प्राइवेट प्लेस पर होता है, इसका कोई आई विटनेस नहीं होता, सारा कुछ लड़की के स्टेटमेंट के बेसिस पर हो जाता है। इसमें जो लड़का होता है वो जेल चला जाता है सिर्फ एफआईआर के ऊपर, उसकी बदनामी हो जाती है। 161-64 में जो लड़की ने कह दिया उसको पत्थर का लकीर मान लिया जाता है। हालांकि 161 और 164 के बेसिस पर किसी को पनिशमेंट नहीं होती है, क्रॉस और चीफ के बेसिस पर सजा होती है, ठीक है। लेकिन अब जब लड़की ने कहा है कि उसके साथ 4 लोगों ने मिलकर बलात्कार किया हुआ है, उसका रेप करा हुआ है, तो अगर आप यकीन मानिए कि 4 लोग अगर मिलके बलात्कार किसी लड़की का कर रहे होंगे, बारी-बारी से कर रहे होंगे या लगातार साथ में कर रहे होंगे, तो उसकी बॉडी पर कोई ना कोई इंजरी आनी चाहिए, क्योंकि सेक्स और रेप में ज़मीन आसमान का अंतर होता है। सेक्स जो होगा वो विलफुल होगा, आप अपनी मनमर्जी से कर रहे होगे, उसमें कोई भी चोट तरी-, किसी भी तरीके की चोट आपको किसी भी तरीके की इंजरी नहीं आएगी। लेकिन जब रेप हो रहा होगा वहाँ पर आप अपने हाथ पैर तो डेफिनेटली झटक रहे होगे, अपने आप को बचाने की चेष्टा हर तरीके से कर रहे होगे, इस दौरान आपको कुछ खरोचे तो आनी ही आनी चाहिए। लेकिन जहाँ पर ये झूठी एफआईआर होती है वहाँ पर कोई भी किसी भी तरीके की मेडिकल में इंजरी निकल कर नहीं आ रही, यानी कि क्लियर कट हो जाता है कि झूठ तरीके से फंसाने की कोशिश करी गई है। वो कैसे? देखिए, जब आपका प्रॉपर्टी का विवाद चल रहा होता है, गाँव के केस में मैं अक्सर देखता हूँ ये सारी चीज़ें, कि प्रॉपर्टी का विवाद चल रहा होता है, प्रॉपर्टी के मुकदमे जीतने के लिए अपोजिट पार्टी क्या करती है, अपने लड़कियों का, नाबालिग बच्चों का सहारा लेती है, जिनके माध्यम से वो रेप जैसे, गैंग रेप जैसे ऑफेंसेस में एफआईआर रजिस्टर कराते हैं कि चार लोगों ने मिल के बलात्कार कर दिया। और उसमें सबसे बड़ी बात ये होती कि एक ही परिवार के चार लोग, पांच लोगों का, मेरे पास एक एफआईआर आई है, उसमें लिखाया गया है कि पिता ने, पुत्र ने, उसके भतीजे ने और उसके फादर ने एक साथ मिलकर एक लड़की के साथ बलात्कार किया और वो लोग अट्ठारह अट्ठारह महीने, उन्नीस उन्नीस महीने जेल काट कर आए बेचारे, और जेल काट कर आए, उनकी लाइफ दयनीय हो गई, फाइनेंशियल स्टेटस गड़बड़ा गया, सब कुछ खराब हो गया। बाद में पता चलता है कि जो है ऐसी कोई घटना कारित नहीं हुई थी, लेकिन इस दौरान उनकी लाइफ तो स्पॉइल हो गई, पेपरबाजी हो गई, परिवार समाज से कट गया, सब कुछ नष्ट हो गया उनका। और कोर्ट ने भी ये चीज़ माना कि एक साथ परिवार के ब्लड रिलेशन में रहने वाले लोग एक साथ किसी महिला के साथ इस तरीके का कृत्य नहीं कर सकते हैं, क्योंकि पाया गया कि पहले से उनके बीच में केसेस चल रहे थे। तो जहां फॉल्स एफआईआर होगी वहां पर आपके बीच में पैसे का कोई लेन देन पहले से चल रहा होगा। जब आप पैसे की डिमांड करोगे तो अपोजिट पार्टी केस लिखा देगी। जैसा मैंने अभी बताया, प्रॉपर्टी का विवाद चल रहा होगा तो प्रॉपर्टी के विवाद को लेके केस लिखा दिया जाएगा, ईगो में लिखा दिया जाएगा, लिव इन रिलेशनशिप में जब आप रह रहे होगे। तो अब इन सब चीज़ों का तोड़ क्या है, जब मेडिकल नहीं है एफआईआर में, क्योंकि एफआईआर जानबूझ के देर से कराई गई ताकि आपको हैरस किया जा सके और उसको पुलिस के आर्ग्यूमेंट्स का जवाब ना देना पड़े, क्रॉस चीफ में बच जाना पड़े। सिर्फ इतना कह के कि हम डर गए थे उस टाइम इसलिए एफआईआर नहीं लिखा पाए। तो जब एफआईआर डिले होगी तो मेडिकल नहीं होगा, कोई इंजरी रिपोर्ट नहीं होगी, कोई चोट नहीं होगी, तो कैसे मान लें कि रेप उसके साथ कारित हुआ है। जहाँ समय, तारीख, घटना, प्लेस, स्थान, ये सारी की सारी चीज़ें मिसिंग होंगी, वहाँ आप मान के चलिए ये एफआईआर फर्जी है, फॉल्स तरीके से लिखाई गई है, सिर्फ और सिर्फ आपको केसेस में इम्प्लीकेट करने के लिए, केसेस में नामजद करने के लिए, फंसाने के लिए। तो जहाँ पर इस तरीके की कोई एफआईआर रजिस्टर होती है आपके विरुद्ध, आपको फंसाने की चेष्टा करी जाती है, तो ऐसे में आपको इसमें जमानत कैसे लेनी है या इस केस को ख़त्म कराना कैसे। देखिए, जैसे ही एफआईआर की स्टेज पर आपको पता चल रहा है कि आपकी अगेंस्ट एफआईआर हुई और आप कहते हो कि आपके द्वारा किया नहीं गया, आप उस जगह पर थे ही नहीं। हमारे बहुत सारे वकील हैं जो कोर्ट में रहते हैं और उनके गांव में उनकी अपोजिट पार्टी उनके ऊपर एफआईआर लिखा देती है और उनको पता चलता है कि वो कोर्ट में है, और कोर्ट में जब वो अपीयर हो रहे हैं, अलग अलग केसेस में अपीयर हो रहे हैं और एफआईआर वहाँ रजिस्टर हो गई, आप सोच सकते हैं आलम ये है। हालांकि क्वैश हो जाती है सारी चीज़ें। तो जैसे एफआईआर के स्टेज पर आपको पता चलता है कि एफआईआर आपके अगेंस्ट रजिस्टर हो गई है, तो आपको तुरंत तुरंत एफआईआर क्वेश्चनिंग में ऑनरेबल High Court आना है, अरेस्ट स्टे लेना है, उसके बाद अपनी नौकरी आराम से करनी है। नहीं तो अगर आप गिरफ्तार हो गए सरकारी नौकरी में अड़तालीस घंटे से ज़्यादा जेल रह गए तो आपकी नौकरी चली जाएगी, फिर सर्विस मैटर का भी मुकदमा आप लेके आओगे लड़ने के लिए। इसलिए जैसे रेप की एफआईआर रजिस्टर हो, तुरंत तुरंत एफआईआर क्वेश्चनिंग में आइए, अरेस्ट स्टे एटलीस्ट पाइए। अगर एफआईआर आपकी क्वेश नहीं होती है तो चार्जशीट की स्टेज आएगी आपकी, चार्जशीट सबमिशन तक अरेस्ट स्टे आपका रहेगा। उस दौरान आप Anticipatory Bail ले लीजिए और उसके बाद अगर जो है चार्जशीट सबमिट हो जाती है तो चार्जशीट क्वेश्चनिंग में चले आइए, प्रोसीडिंग स्टे लोअर कोर्ट की करा लीजिए ताकि कुछ आगे चार्जेस वगैरह फ्रेम ना हो। चार्जशीट क्वेश्चनिंग में आते हैं, अगर आपकी चार्जशीट क्वेश्चनिंग सफल नहीं होती है तो इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको तुरंत तुरंत लोअर कोर्ट पे डिस्चार्ज फाइल कर देना है। चार्जेस फ्रेम होने के पहले ही ध्यान रखिएगा डिस्चार्ज फाइल किया जाता है, तो लोअर कोर्ट पे डिस्चार्ज फाइल करिए। जब डिस्चार्ज में भी आप सफल नहीं होते हैं तो आपको क्या करना है, आपको सीधी सी बात है, क्या करना है, पूरी इंटायर criminal रिवीजन में जाना है। अगर डिस्चार्ज आपका फेल हो गया लोअर कोर्ट में तो आप High Court में criminal रिवीजन में जाइए। जब criminal रिवीजन भी आपका फेल हो जाता है तब आप एंटायर प्रोसीडिंग लोअर कोर्ट की चैलेंज कर दीजिए। उसके बाद भी काम नहीं होता है तो फिर आप Supreme Court चले जाइए। कहीं ना कहीं आपको 110% रिलीफ मिलेगी, रेमेडी मिलेगी इन फॉल्स केसेस से, लेकिन अल्टीमेटली लड़ना है। एफआईआर की स्टेज पे ही क्वेश्चनिंग कराने की कोशिश करिए। अगर आपके पास सबूत है कि आप जिस दिन की घटना कारित हुई है, बताया जा रहा है, उस दिन आप घटनास्थल पर नहीं थे, आप अपनी नौकरी पर थे, अपनी फैक्ट्री में काम कर रहे थे या दूसरे शहर में थे, ये सारे के सारी चीज़ें हैं। सीडीआर जो आपकी निकलती है, सीडीआर को केस डायरी का पार्ट बनाइए, पुलिस को बोलिए सीडीआर निकाले, ये सारा चीज़ें, सारा विवरण जब आपका निकल कर चला आएगा तो आप सेफ हो जाएंगे, आप बच जाएंगे, आपकी लाइफ बच जाएगी। वरना मुकदमे तो 10 साल चलेंगे, जेल लंबी होगी, आपका टाइम बर्बाद होगा, कैरियर चौपट होगा, पूरी लाइफ स्पॉइल हो जाने वाली है। इसलिए it's better to go for quashing rather than anticipatory bail और फेसिंग ट्रायल। इसलिए इनिशियल स्टेज पर जैसे एफआईआर रजिस्टर हो रही, तुरंत क्वेशिंग की कोशिश करिए। Lucknow, Allahabad, Delhi, कहीं पर भी आपको मेरी ज़रूरत पड़ती है, you can contact me, I will help you out at any cost और any of the any any premises wherever you need, I will be there. ठीक है, तो उम्मीद है जानकारी आपको पसंद आई है, समझ में आई। अगर ऐसा कुछ है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। Facebook, Instagram, Twitter पर अभी तक आप लोगों ने मुझे अगर फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ फॉलो करना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाने वाला है। जय हिंद, जय भारत।